बिक बॉस के घर में क्या रुबीना ने आभिनव को राखी और अर्शी से दूर रहने की सला दी है दरसल कल रात को जो नियू येर पार्टी टास्क हुआ जिसमें कैप्टेंसी की दाविदारी भी राखी सावत अर्शी और राहुल महाजन के बीच में उसमें अर्शी ने जो पूल में लड़कों की साथ डांस किया है उसको लेकर अब रुबीना ने उसकी टीका की है क्या कहा है रुबीना ने लाइफ फीड में मैं हिना कुमावत फिल्म विंडो पे आपको बताऊंगे दरसल कल वो लाइफ फीड में जो टास था यकीन मानिये बहुत ही चीप लग रहा था लेकिन रुबीना और निक्की जो है अब इस बात को बातचीत कर रहे हैं इसी चीज को लेकर कि कल जो चीज़े हुई दरसल राओन महाजन काप्टन बन गया है् अब राहुल महाजन ने रुबीना को यह बोला कि अर्शी जो है मेरी दासी है कल आज रात को तो रंगा रंग कारेकरम होने वाला है तो रुबीना कहती है हूँ अगले काडर में बैठी है निक्की आई और बनो नहें जिस पर निक्की कहती है कि पता नहीं राहुल महाजन भी वहां जा जाके नाच रहा था और अर्शी भी जिस तरीके से अपनी जैकिन खुल खुल के डांस कर रही थी वो बहुत ही पता नहीं अब हम कौन होते हैं जज़ करने वाले क्योंकि मेरे लिए है कि मुझे वो पसंद लगेए हैं तो रुबीना कहते हैं मैं तो लगाऊगे विए अपनी बात करूँगी कि मुझे बिलकुल वो पसंद नहीं में जिस पर बिलकुल लगकी एगरी कि मुलने वाले य। कि उनका अपना कॉल है लेकिन मैं अपनी बात करूंगी कि मुझे बिल्कुल वो पसंद नहीं है जिस पर अपीना कहते हैं बिल्कुल I agree कि मुझे भी वो पसंद नहीं है लेकिन इन चीजों पर थोड़ी तो रोग लगनी चाहिए थोड़ा तो कुछ होना चाहिए इस तरह कि इस वो concern दिखा रही हैं फिर वो कहती है कि अब मैंने भी कहा कि देखो तुम को तुम सोच लो कि मैं क्या कहा देखना है यह सारी चीजे तुम सोच लेना तो जाहिर से बात है कि वहां पर वो अभिनब का जिक्र कर रही थी लेकिन एक बात तरह है कि कल रात को जो टास्क हुआ उसमें अर्शी ने जो डांस किया है उसको लेकर जैसमिन खफा थी राखी सावंथ ने आज अर्शी को कहा है कि कल जो तूने किया है इतना नहीं करना चाहिए था विकास गुपता ने उसको ये बात सुना दी रुबीना उस बात से नराज है और निक्की ने ये कहा कि मैं जर्ज नहीं करूंगी ये उसकी अपनी चॉइस है मुझे नहीं पसंद और इसलिए मैं वहाँ पर उसका हिस्सा नहीं बनी तो अर्शी के उस डांस ने घर के अंदर बहुत सारे लोगों को ख़फा किया है और इसी बात को लेकर रुबीना थोड़ा गंसर्न है उसे और उसने ये बात का जिक्र किया कि मैंने भी कहा कि तुम सोच लो तो जाहिर सी बात है कि उनका इशारा जो है अभिनव की तरफ था कि तुम्हें कहां दिखना है क्या करना है ये सारी चीज़े अब तुम सोच लेना